नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ ज्योति सांगवान और आप देख रहे हैं बड़ी बात। बड़ी बात में आज हम बात करेंगे हरियाणा Congress की, हरियाणा Congress की बढ़ती मुश्किलों की। सत्ता के लिहाज से पूरे देश में सिकुड़ती जा रही Congress हरियाणा में अपनों की फूट का सामना कर रही है। हरियाणा Congress जहाँ अलग-अलग धड़ों में बटी नजर आती है, वहीं हरियाणा के पूर्व सीएम हुड्डा पर जांच की जो तलवार लटकी है वो सियासी मुश्किलों की फहरिस्त में एक और बड़ा नाम माना जा सकता है। तो मानेसर के मामले में जहाँ हुड्डा के खिलाफ सीबीआई ने चार्जशीट दायर की है, ये Congress के कद्दावर नेता और सूबे के पूर्व मुखिया की मुश्किलों का कानूनी पक्ष हो सकता है। साथ ही पार्टी में बड़ा नेता कौन है, पार्टी में किसका कद बड़ा है, पार्टी में किसका पद बड़ा है, इसे साबित करने के लिए कहीं रथ यात्रा की तैयारियाँ हैं, कहीं साइकिल यात्रा निकाले जाने को लेकर तैयारियाँ जारी हैं। इन सब के बीच Congress के हरियाणा अध्यक्ष अशोक तंवर ने एक सवाल के जवाब में कहा कि साइकिल का हैंडल उन्हीं के हाथ में रहेगा, पीछे जो चाहे बैठ सकता है। तो Congress की पूरी स्थिति को लेकर चर्चा करेंगे, Congress की विपक्षी पार्टी के तौर पर हरियाणा में जो भूमिका है उसको लेकर चर्चा करेंगे। पहले ये रिपोर्ट देखिए।
हरियाणा में Congress की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। इस बार Congress नेता और प्रदेश के पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा की मुश्किलें भी बढ़ गई हैं। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा को सीबीआई ने शुक्रवार को मानेसर जमीन घोटाले में सीबीआई ने चार्जशीट दाखिल की है। मानेसर मामले में हुड्डा समेत 34 लोगों के खिलाफ पंचकुला स्थित स्पेशल सीबीआई कोर्ट में चार्जशीट दाखिल की गई। इस चार्जशीट में बिल्डरों और दूसरे कई लोगों के भी नाम शामिल हैं। मानेसर जमीन घोटाले में 12 अप्रैल 2017 को सुप्रीम कोर्ट ने भी निर्णय सुरक्षित रखा। उस दिन सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई को जाँच रिपोर्ट सबमिट करने के लिए चार महीने का समय दिया था और हरियाणा सरकार को आदेश दिए थे कि एक सप्ताह के अंदर अंदर ढींगरा कमीशन की रिपोर्ट कोर्ट के समक्ष पेश की जाए। अब इस मामले में सीबीआई ने पंचकुला की सीबीआई कोर्ट के स्पेशल जज कपिल राठी को मानेसर मामले में चार्जशीट फाइल कर दी है, जिसमें हुड्डा के अलावा एमएल तायल, छतर सिंह, एसएस ढिल्लो, पूर्व डीडीपी जसवंत सिंह समेत कई बिल्डरों के नाम शामिल हैं। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर हुई चार्जशीट पर Congress के प्रदेश अध्यक्ष अशोक तंवर ने भी प्रतिक्रिया दी। तंवर ने साफ किया है कि ये सिर्फ राजनीति से प्रेरित होकर किया गया है।
वहीं इनेलो भी इस मुद्दे को लेकर पाले में कूद गई है। ऐसा नहीं है कि ये पहली बार है कि Congress की परेशानियाँ सामने आई हों। Congress पार्टी की अंदरूनी कलह कई बार लोगों के सामने आई है। हरियाणा प्रदेश में Congress पार्टी कई धड़ों में बढ़ती भी दिखाई देती है। चाहे वो तंवर गुट हो या हुड्डा गुट, कई बार दोनों गुटों में लड़ाई झगड़े भी सामने आते रहे हैं। अब जब अशोक तंवर से साइकिल रैली को लेकर सवाल पूछा गया तो अशोक तंवर ने साफ-साफ भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर निशाना साधा है। तंवर ने साफ कहा है कि साइकिल रैली में हैंडल उनके हाथ में है, अब चाहे साइकिल पर पीछे कोई भी बैठ जाए।
जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार केंद्र में आई है, उस समय से ही दुर्भावना के साथ न केवल Congress पार्टी बल्कि दूसरे भी जो राजनीतिक दल हैं उनके खिलाफ सरकारी जो जांच एजेंसियां हैं उनका दुरुपयोग लगातार होता आया है। ये भी उसी कड़ी में है। और बाकी हमने तो पहले दिन से ही कहा है कि सांच को आँच नहीं, और इस तरीके से कोई भी अगर पूर्वाग्रहों से ग्रसित होकर के किसी भी Congress के नेता कार्यकर्ता के खिलाफ कोई भी वो करेगा तो Congress उसका पुरजोर विरोध करेगी।
Congress पार्टी को हरियाणा प्रदेश में कई बार लोगों के सामने अपनों की खिलाफी का सामना करना पड़ रहा है। ये पहली बार नहीं है कि Congress की गुटबाजी सामने आई है, लेकिन इस गुटबाजी का फायदा कब और किसे मिल पाएगा ये कहना मुश्किल है। 2019 से पहले Congress पार्टी का नेता कौन बनकर सामने आएगा, Congress हाईकमान इतने मतभेद के बाद किस पर दाव खेलेगी, ये आने वाला समय ही बताएगा। स्पेशल डेस्क, Khabrain Abhi Tak.
तो कद और पद की लड़ाई में साइकिल यात्रा आगे रहेगी या रथ यात्रा कामयाब होगी, इसको लेकर चर्चा करेंगे। और साथ ही अशोक तंवर ने जो बयान दिया है कि साइकिल का हैंडल उनके पास ही रहेगा, पीछे चाहे जो बैठ जाए, यानी कि लीडरशिप जो है पार्टी की उन्हीं के पास रहेगी। तो Congress की विपक्ष के तौर पर एक भूमिका क्या होनी चाहिए कि जनता के मुद्दों को आप उठाएं, सरकार को आप घेरें, जनता की आवाज को आप उठाएं, लेकिन Congress के बड़े नेता, कद्दावर नेता अपने वर्चस्व की लगातार लड़ाई लड़ रहे हैं। रथ यात्रा की बातें हैं, साइकिल यात्रा की तैयारियां हैं। इसी बीच इन तमाम मसलों को लेकर चर्चा करेंगे, तमाम बिंदुओं पर जवाब हम लेंगे। एक खास पैनल मेरे साथ है, Congress से रंजीता मेहता हमारे साथ हैं, पक्ष रखेंगी Congress का। नीलम चौधरी कुछ ही देर में हमारे साथ शामिल हो जाएंगी बीजेपी नेता। साथ ही रविंद्र ढुल हमारे साथ स्टूडियो में हैं, इनेलो का पक्ष रखेंगे चर्चा में। साथ ही राजेंद्र जादून हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार हैं और आरटीआई एक्टिविस्ट रविंद्र कुमार हमारे साथ स्टूडियो में हैं। स्वागत है सभी का इस चर्चा में। रंजीता जी, क्या मायने समझे जाएं इस बात के कि साइकिल का हैंडल मेरे हाथ में है, पीछे जो चाहे बैठे?
देखिए, सब मैं स्पष्ट करना चाहती हूँ कि अक्सर ये देखा जाता है कि कहीं ना कहीं मीडिया भी चुस्कियाँ लेने के लिए इस तरीके के सवाल बार बार दागता है कि कहीं मुंह से कुछ निकले और उसको पकड़ा जाए।
हम्म।
अगर आप पूरी बाइट सुनेंगे, अपने टीवी चैनल पे चलाएंगे, तो उसमें साफ साफ आपको सुनने को मिलेगा कि जब हुड्डा, जब तंवर साहब से हुड्डा साहब के बारे में पूछा जा रहा था कि क्या उनको न्योता दिया गया है, इस मीटिंग में नहीं दिया गया, तो उनका जवाब था कि सबको न्योता दिया गया है। फिर उनसे पूछा गया कि जो साइकिल आप चलाकर यहाँ से पंचकूला से चंडीगढ़ लेके जाएँगे कार्यालय तक, तो उस साइकिल के पीछे आप किसको बिठाएँगे?
हाँ। हम्म।
तो उनका जवाब था कि मैं साइकिल का हैंडल पकड़ लूँगा, मैं साइकिल चलाऊँगा, पीछे मेरे कोई भी बैठ सकता है, सभी लोग आमंत्रित हैं।
हम्म। जी।
फिर उन्होंने उनसे ये पूछा गया कि आप हुड्डा साहब अगर आपके साथ बैठते हैं तो आप उनको आगे बिठाएँगे या उनको पीछे बिठाएँगे?
हम्म।
बताइए, इस तरीके के सवालात करना पहले जायज़ मानते हैं आप? और फिर उन्होंने ये जवाब दिया कि भाई मैं नौजवान आदमी हूँ, साइकिल में
नहीं, क्या ये प्रतीकात्मक, क्या ये प्रतीकात्मक सवाल नहीं है? क्या अशोक तंवर साहब नहीं समझते हैं मीडिया को, मीडिया के सवालों को?
नहीं, ये नहीं, पर ये बताइए कि इस तरीके के सवाल पूछना तो बीइंग बीइंग नौजवान, अगर कोई बुजुर्ग आपके पीछे साइकिल पे बैठता है तो तो ऑब्वियस है कि साइकिल आप चलाएँगे।
हम्म। नहीं, क्योंकि वो नौजवान हैं, क्योंकि वो नौजवान हैं इसलिए वो साइकिल चलाएँगे।
नहीं, इस इस बिल्कुल एक नौजवान आदमी ही साइकिल चला सकता है।
ठीक है।
अगर आप आम
और क्योंकि वो नौजवान हैं इसलिए राहुल की पसंद है कि पार्टी अध्यक्ष के लिए जिस तरह से बातें निकलकर सामने आ रही थी कि राहुल के करीबी माने जाते हैं।
देखिए वो हरियाणा देखिए वो हरियाणा के हमारे माननीय अध्यक्ष हैं, वो सर्वप्रिय अध्यक्ष हैं।
जी।
जब तक वो रहेंगे हम उनके साथ हैं, अगर वो कंटिन्यू आगे करेंगे तब भी हम उनके साथ हैं, और उनकी जगह अगर कोई और रिप्लेस होगा हम उनके भी साथ हैं।
हम्म। ठीक है।
आप ये मानिए कि पार्टी को मजबूती करने के लिए हमारे
रंजिता जी, एक एक बार थोड़ा सा क्लियर कीजिए दर्शकों के लिए, इतना साफ कर दीजिए, रंजिता मेहता साथ हैं या फिर हुड्डा भी साथ हैं, कुमारी शैलजा भी साथ हैं, किरण चौधरी भी साथ हैं, सुरजेवाला भी उनके साथ हैं, बिश्नोई भी उनके साथ हैं या फिर नहीं हैं?
पूरी तमाम हरियाणा की Congress उनके साथ है।
जी।
जब तक वो अध्यक्ष रहेंगे उनकी अध्यक्षता में ही हरियाणा Congress चलेगी। और
नहीं, अगर साथ हैं तो मंथन में क्यों नहीं पहुँचते हैं, ये भी सवाल है।
आप ये, मुझे एक बात का जवाब दीजिए, मंथन कोई एक जगह पे तो नहीं हो रहा, अलग अलग जगह पे हो रहा है।
हम्म।
वहां पर जिसकी भी टाइम और सुटेबिलिटी होती है वो लोग वहां पे पहुंच जाते हैं।
जी।
यही मंथन शिविर अब सात आठ तारीख को रोहतक के रोहतक के एरिया में होगा।
ढुल साहब, पार्टी पार्टी के प्रदेशाध्यक्ष मंथन के लिए बुलाते हैं ना, विधायक जाना जरूरी समझते हैं ना, पूर्व मंत्री जो रहे हैं, पूर्व सांसद जो रहे हैं वो जाना समझते हैं, फिर ये भी कहा जाता है कि पार्टी एक है।
चौधर की लड़ाई है ज्योति, और कुछ नहीं है आपस में। इनको चा, ये चाहते हैं कि वह सब अपने अपने आप को जो है मुख्यमंत्री के रूप में प्रोजेक्ट कर रहे हैं, कोई हाईकमान के आगे कुछ दिखाने का प्रयास कर रहा है, कोई कुछ।
जी।
सभी अपने अपने नेता खड़े करने में लगे हुए हैं, सभी अपने अपने लोगों को टिकटें बांटने में लगे हुए हैं, और इसके अलावा इनके अलावा ये कोई कार्य नहीं कर रहे हैं। ये बिल्कुल स्पष्ट है, इसको कहने की कोई आवश्यकता नहीं है।
मेरे ख्याल से इनेलो को इस बात पे मिर्ची नहीं लड़नी चाहिए, because उनके खिलाफ तो वहां तो उनके इकलौता परिवार है, इकलौते नेता है, उन्हीं के सहारे सारी सारी इनेलो चलती है।
नहीं, कोई मिर्ची नहीं, हम तो एक वो कह रहे हैं, हम तो ओपिनियन दे रहे हैं, हम तो ओपिनियन दे रहे हैं, हम तो ओपिनियन दे रहे हैं।
वहां पर तो किसी का नाम, किसी की औहदा स्टैंडिंग नहीं करता।
तो क्या Congress में
जो चौटाला
नहीं नहीं नहीं,
अलग अलग है? फिर Congress
जो
ओहदा बिल्कुल पूरा
Congress
चौटाला साहब कहते हैं वही
ओहदा बिल्कुल पूरा
अलग अलग बना के रखेगी?
कुछ होता है।
बराबर। तानाशाह तो राहुल गांधी जी भी एक तरह से जो आपकी जो डेफिनेशन है उसके अंदर तो राहुल गांधी जी भी बीच में आते हैं, उनके विरोध में कोई जो है फॉर्म भरने के लिए नहीं जाता, फॉर्म भरने नहीं दिया जाता, उसे आप क्या कहेंगे?
अरे ये उनकी लोकप्रियता है इसलिए कोई नहीं जाता।
तो इसलिए वो बात मत कीजिए, बात है केवल हरियाणा की,
आप इस बात को मानिए कि रीजनल बीइंग,
नहीं, आपके पूनावाला को नहीं दिखती क्या लोकप्रियता?
आप केवल बात कीजिए,
आपके पूनावाला को नहीं दिखी उस वक्त? ये सवाल तो उठेंगे ना, ये सवाल तो उठेंगे।
लोकप्रियता नहीं है ये।
फिर सवाल ये भी उठते हैं कि हरियाणा में क्या पार्टी का एजेंडा ये साफ है कि अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग बड़े नेता बनाए जाएं, बड़े चेहरे बनाए जाएं, पार्टी लड़ाई करवाती रहे? जादौन साहब।
मुझे
देखिए, ये तो Congress नेतृत्व की नीति है, वो ये चाहते हैं कि गाड़ी जो एक पहिए से नहीं चलती तो दो पहियों का होना बहुत जरूरी है।
आएंगे रंजिता जी। हम्म।
मुझे लगता है कि इस Congress के दो व्हील हैं, एक अशोक तंवर है, एक भूपेंद्र हुड्डा है।
जी।
तो Congress हाईकमान को ही लग रहा है कि सब चलने दिया जाए और पार्टी मुझे <laughs> उनको लगता है कि इसी रास्ते से आगे बढ़ेगी।
हम्म। जी।
इसलिए एक लंबे समय से जो कुछ चला आ रहा है और मीडिया जिन सवालों को उठा रहा है उनके कोई जवाब Congress आलाकमान की तरफ से आते ही नहीं है।
हाँ।
और यहाँ जो स्थिति बनी हुई है वो कोई दोनों पक्ष समझौते को भी तैयार नहीं है, वो अपनी अपनी स्पीड से अपने अपने तरीके से आगे चल रहे हैं और वो कह रहे हैं कि हम Congress को मजबूत कर रहे हैं, दोनों का ही ये कहना है।
जी। ठीक है, ठीक है, ये पार्टी के भीतर की लड़ाई है। इसके अलावा जो कानूनी मुश्किलें हैं हुड्डा साहब की, उनको लेकर भी चर्चा करेंगे। रविंद्र कुमार जी, मानेसर मामले में जो चार्जशीट आज दायर की गई है, उससे कितनी मुश्किलें बढ़ने वाली?
देखिए, इससे ये बिल्कुल माननीय हाई कोर्ट द्वारा ये केस बिल्कुल इसका फैसला किया जा चुका है पहले से ही, और सीबीआई ने जो चार्जशीट फाइल की है ये इसमें ये देश का शायद पहला मैटर हो जिसमें सीबीआई के खिलाफ जांच खुलेगी, बिकॉज हाई कोर्ट ने बिल्कुल ईच एंड एवरी एस्पेक्ट ये केस डिसाइड डिसाइड किया हुआ था और उसके बाद में एक प्राइवेट आदमी से कंप्लेंट प्रिक्योर करके एफआईआर दर्ज की गई और कमिश्नर गुड़गांव जो नवदीप सिंह विर्क थे, एट द सेम नाइट उन्होंने ये एफआईआर को रेफर किया और इसमें एडवोकेट जनरल ने अपनी बैक डेट में जाके लीगल ओपिनियन दी, जिसकी केस अभी जुडिशल मजिस्ट्रेट के पास पेंडिंग है।
हाँ। जी। हाँ। हम्म।
और उसके बाद में ये जो चार्जशीट दायर की है सीबीआई के एक इनकम्पिटेंट ऑफिसर ने इसको दायर किया है। आपको मैं बता दूं, ये जो मैटर था ये एक डीएसपी रैंक के लेवल के अधिकारी द्वारा जो सीबीआई क्रिमिनल मैनुअल है उसमें डीएसपी रैंक का अधिकारी इसकी जांच कर सकता है।
हम्म।
इसकी जांच एक इंस्पेक्टर ने मिल की है, सोल इंस्पेक्टर ने, इतना बड़ा केस था ये।
जी। हम्म।
और इस जांच में सिलेक्टिवली यानी पर्टिकुलरली
अगर सीधा सा सवाल ये पूछें कि रविंद्र कुमार इस जांच में और इस पूरे मामले में कहां खड़े हैं, क्या जांच गलत दिशा में की जा रही है?
मैं आपको दो तीन बातें इसमें बता दूं।
जी।
मेरी लोकस उसमें कहाँ आती है मैम, कि इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक एसएलपी अभी पेंडिंग है, पिछले दस महीने से उसकी जजमेंट रिजर्व है सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट के खिलाफ वो है।
हम्म।
उसका पहला जो पटिशनर है मिस्टर ओम प्रकाश यादव, जो कि मानेसर से बिलोंग करता है, जिस जो कंप्लेनेंट है, उसने इसका एक ही एलिगेशन था।
हम्म। जी।
एलिगेशन ये था कि मेरे ऊपर दबाव देके ज़मीन को बिकवाया गया during acquisition proceeding, this is the sole allegation.
हाँ। जी।
अब उसने कभी ज़मीन बेची ही नहीं अपनी एक्विजिशन के दौरान, और हाई कोर्ट ने उसके खिलाफ स्ट्रक्चर पास किया है।
हम्म।
बात।
तो Congress की सियासी मुश्किलों की हम बात कर रहे हैं, जिसमें Congress के अंदर की राजनीति, जो कद और पद की जो लड़ाई है, जो वर्चस्व खोजने की जो लड़ाई है, वो भी शामिल है। साथ ही हुड्डा की जो कानूनी मुश्किलें, जो जांच की तलवार हुड्डा पर लटकी है, उसी कड़ी में मानेसर मामले में चार्जशीट दायर की गई है हुड्डा के खिलाफ। तो तमाम बिंदुओं को लेकर चर्चा कर रहे हैं एक खास पैनल के साथ। फिर से एक बार Congress का रुख करेंगे। रंजिता जी, ये जो फंड की लड़ाई है उससे पब्लिक कैसे समझे कि Congress के जो विधायक हैं, Congress के जो पूर्व मंत्री हैं, जो पूर्व सांसद हैं, वो ना अपने वेतन का हिस्सा देते हैं ना पेंशन का हिस्सा देते हैं।
देखिए, ना तो मैं पूर्व सांसद हूँ ना पूर्व एमएलए हूँ, तो इसका जवाब तो अगर आप किसी उनको नहीं, पार्टी में प्रवक्ता हूँ।
हम्म। पार्टी प्रवक्ता हैं आप, पार्टी का पार्टी का पक्ष रखती हैं आप पैनल पर।
देखिए, जहाँ तक पार्टी के फंड्स की मैनेजमेंट की बात है, किसी के पैसे देने की या लेने की बात है, वो मेरा पैरोगेटिव नहीं है, ना ही मैं उस पर जवाब दे सकती हूँ।
हम्म।
ये बेहतर होगा कि आप किसी एमएलए या एमपी को जोड़ें और वो इस चीज़ का जवाब दें, क्योंकि पार्टी में फंड तो इनफ रहता है।
जी।
Congress पार्टी में ऐसा कुछ नहीं है कि पार्टी में फंड की कमी है।
हम्म।
पार्टी एक
नहीं, क्या उस फंड की फंड की जो चाबी है वो अशोक तंवर के हाथ में नहीं है?
देखिए
क्योंकि अशोक तंवर कहते हैं कि नोटिस जारी कर दिया गया है, इकतीस जनवरी तक पैसा आ जाएगा। फूलचंद मुलाना ये कहते हैं कि जब वो पद छोड़कर गए थे, जब वो कुर्सी छोड़कर गए थे, जब खजाना भरा था, करोड़ों रुपए थे, उसका हिसाब अशोक तंवर दें। क्या आपकी पार्टी से जुड़ा मामला नहीं है क्या?
देखिए, मैं यही बात कह रही हूँ कि जब फूलचंद मुलाना जी हमारे अध्यक्ष थे तब उसमें वाकई ही करोड़ों रुपया बैंक में पड़ा था।
जी।
अगर पार्टी ने उस फंड को यूटिलाइज़ किया है या कहीं पे खर्च किया है तो हमारे इंटरनल पार्टी का मैटर है, हम इस पे बैठ के समझ लेंगे। इससे मेरे ख्याल से बाहर के लोगों को, को ना ही नहीं ना ही कोई तकलीफ।
नहीं नीलम जी, ये इंटरनल मैटर किस तरह से हो जाते हैं? ये मीडिया तक मैटर पहुंच जाते हैं, ये थानों तक मामले पहुंच जाते हैं, उसके बाद Congress कहती है इंटरनल मैटर है Congress के।
जी देखिए, जिस जैसे जैसे इलेक्शंस का टाइम नज़दीक आता जाएगा Congress में वैसे ही हलचल सी मचती रहेगी। वो बेसिकली उनका पर्सनल मैटर ही है और जिसको वो सुलझा भी नहीं पा रहे हैं, और एक शीर्ष नेतृत्व जो कम, जब कमज़ोर होता है तो हमेशा इस तरह की दिक्कतें आती हैं।
हम्म। जी। हम्म।
जैसे हमारी बीजेपी पार्टी ने एक स्ट्रॉन्ग लीडरशिप का प्रॉमिस किया था और वही हमारे बजट में भी रिफ्लेक्ट हुआ, और अभी पंद्रह फरवरी को जो हमारी एक रैली है इलेक्शन मोड में आने की।
नहीं, आपका भी सुधारक मंडल तो बना है मैडम, मानती हैं इतना तो कि लंच डिप्लोमेसी सीएम को भी आज करनी पड़ी।
जी देखिए, जो politics के बहुत सारे तरीके होते हैं, सबको साथ में लेके चलना होता है। ये जो साथ में लेके एक चलने का जो एक तरीका है वो बीजेपी ने ऊपर से नीचे तक हर जगह उसको इस्तेमाल किया है, और एक स्ट्रॉन्ग लीडरशिप जहाँ होती है वहाँ पे जितने भी मसले होते हैं वो सुलझा लिए जाते हैं।
हम्म। जी।
और जबकि Congress पार्टी है जो इनकी आंतरिक कला है वो बार बार सरफेस पे आती है, वो एक चाह है सबकी सीएम बनने की या अपने आप को
हाँ।
हम्म, बिल्कुल, जैसे
ऊपर रखने की,
हाँ।
उमेश अग्रवाल की जो लड़ाई है वो बाहर आ जाती है,
तो वो एक उनका इंटरनल मैटर है, हम उस तरफ नहीं जाना चाहेंगे।
हम्म।
कभी रामबिलास शर्मा की नाराज़गी बाहर आ जाती है, कभी अनिल विज की टिप्पणियां बाहर आ जाती हैं। तो ये हर पार्टी के अंदर होता है, जहाँ चार बर्तन होते हैं वो खटकते हैं।
हम्म।
इसमें कोई इतनी उस विचाराधीन वाली या गौर करने वाली बात नहीं होनी चाहिए।
जादौन साहब, ये हर एक पार्टी के अंदर होता है कि फंड को लेकर नोटिस जारी करना पड़ता है, फंड को फंड को लेकर हाईकमान को लिखना पड़ता है।
नहीं, फंड को लेकर नहीं।
देखिए, ये तो नेतृत्व के ऊपर ही डिपेंड करता है, निर्भर करता है कि वो कितना सक्षम है, वो किस तरह से नियंत्रण में रखता है और किस तरह से सबको संतुष्ट करके चलता है।
हम्म।
तो ये कहीं कोई नाराज़गी और संतोष सामने आ रहा है तो कहीं ना कहीं लगता है ना कि नेतृत्व की कमी है।
जी।
क्यों नेतृत्व से अपेक्षा की जाती है कि वो सबको साथ लेके चले, सबको एक अपने जो अपना सिस्टम है उसके साथ इस तरह से जोड़े कि किसी को असंतोष ना हो।
हाँ।
तो अगर ये आ रहे हैं कहीं कहीं मतभेद और कहीं असंतोष के स्वर सुनाई देते हैं तो उसका मतलब यही है कि कहीं ना कहीं नेतृत्व उसको उसका समाधान नहीं ढूंढ पा रहा, उनका हल नहीं कर पा रहा, इसलिए लोगों के असंतोष जो है वो सार्वजनिक भी हो जाते हैं, फिर वो मुद्दा फिर वो आंतरिक नहीं रह जाता, फिर वो खुले में ही आ जाता है।
जी। हाँ। जी। बिल्कुल, ये आंतरिक आंतरिक मामला नहीं हो सकता।
हाँ, फिर वो आंतरिक मामला नहीं रह जाता है, फिर तो खुले में आ जाता है।
जब पैनल पैनल पर जिसकी चर्चा होने लगी, आंतरिक मामला नहीं है। जी।
ढुल साहब, क्या लगता है क्या हाईकमान की कमी है Congress की? हालाँकि आप कह सकते हैं कि Congress का अपना मामला है, लेकिन जिस तरह से पब्लिक भी ये समझना चाहती है कि Congress जो कि सत्ता का एक बड़ा विकल्प है, जो कि चुनाव जीतने की तैयारी भी कर रहा है, लेकिन ऐसे में जब फंड को लेकर लड़ाई हो, क्या लगता है क्या Congress हाईकमान का ये फेलियर है या फिर हुड्डा गुट ये चाहता है कि जब तक अशोक तंवर है तब तक फंड भी नहीं देना है?
देखिए, फेलियर तो है ही।
जी।
यदि हुड्डा गुट से ये पैसा नहीं ले पा रहे हैं वो भी फेलियर है, यदि हाईकमान इसको नोटिस नहीं कर रहा है वो भी फेलियर है, और यदि इनके आंतरिक मामले पब्लिक में, मीडिया में, थाने तक पहुंच रहे हैं, ये भी फेलियर है।
हम्म। जी।
ये फेलियर इनका स्टेट लीडरशिप का कहिए या सेंट्रल लीडरशिप का कहिए, इसको कहीं से भी एक अच्छी स्थिति तो कहा नहीं जा सकता, ना राजनीतिक रूप से ना ही एक संगठन के रूप से।
हाँ। जी। हाँ।
तो इनके ऊपर तो मेरे हिसाब से Congress को विचार करना चाहिए। जितनी जल्दी आपस में बैठ करके बात करेंगे उतनी जल्दी इनका भी समस्या क्लियर होगी, वरना मेरे हिसाब से तो, मेरे अनुसार तो Congress के पास में इस समय चौधरी की लड़ाई के अलावा हरियाणा में कोई और जो है मुद्दा नहीं है।
जरूरत है। हम्म। हम्म हम्म चौधरी की लड़ाई के अलावा कोई मुद्दा Congress के पास नहीं बचा है। रविंद्र जी, आपको क्या कुछ लगता है जिस तरह से ये मामला सामने आया, आपकी ओर से कहा गया कि जांच जो की जा रही है वो अलग ही दिशा में जा रही है, क्या लगता है फिर कोई राजनीति से तार जुड़ते हैं मामले के?
देखिए, जांच तो सीबीआई ने की ही नहीं इसमें, और यदि ऐसी ये देश का शायद पहला मामला है कि जिसमें रजिस्ट्री को सिविल कोर्ट में चैलेंज ना करके थाने में चैलेंज किया गया है।
जी। जी।
इसमें जो लैंड ओनर्स हैं वो अपने आप इनमें रजिस्ट्री एग्जीक्यूट एग्जीक्यूट कराते हैं तहसीलदार के पास ही।
हम्म।
ऐसे यदि इनकी बात मानी जाए तो पूरे देश में कोई भी ये कहेगा कि मैंने रजिस्ट्री मेरे ऊपर दबाव था और मैंने रजिस्टर डीड कराई, इसका मतलब आप एक अंडरटेकिंग दे के आप और पीछे हटते हैं तो इनफैक्ट तो एफआईआर इन जो आदमी एलिगेशन लगा रहे हैं उनके ऊपर रजिस्टर होना चाहिए और कोर्ट इस मामले को बड़ी संगीन तरीके से देखेगी।
हम्म। हम्म।
ये इतना हल्का मैटर नहीं है। इसमें मैंने सीबीआई कोर्ट में केस फाइल किया था और उसमें सारे एविडेंस आगे रखे हैं। सीबीआई कोर्ट भी इस बात से सहमत हुई है। मेरे जितने भी एविडेंस मैंने उसमें हाई कोर्ट की जजमेंट है और इनके जितने भी रजिस्टर्ड डीड्स हैं वो सारी दी हैं वहाँ पे, और ये बात ऑन रिकॉर्ड फैक्ट है।
हम्म। जी।
अब इन्होंने चूंकि चार्जशीट फाइल की है तो चार्जशीट में भी यदि इन्होंने हाई कोर्ट की जजमेंट का कंसील कर लिया तो सीबीआई का अधिकारी इसमें प्रोसिक्यूट होगा और ये उसको पता चलेगा, क्योंकि ये मिसयूज पॉलिटिकल इंस्ट्रूमेंट की तरह सीबीआई को जो ओरिजिनल मामले हैं वो इनके निगाह में नहीं है और पॉलिटिकली ये काम कर रही है इसमें बिल्कुल।
हम्म। हम्म। जी।
ये पहला मैटर है।
पॉलिटिकली काम कर रहे हैं। नीलम जी, ये राजनीतिक मामला है अपनी तरह का पहला।
जी। जी नहीं, देखिए सीबीआई अपना काम कर रही है। हुड्डा साहब तो पहले हमेशा कहते थे कानून अपना काम करेगा और कानून इस समय अपना काम कर भी रहा है।
हम्म।
तो सीबीआई ने अपनी रिपोर्ट आज सौंप दिया चालान की कॉपी, तो एक कोर्ट में केस है उसके बारे में इतना नहीं कहा जा सकता।
जी।
लेकिन जहाँ तक कंसर्न है कि जो हुड्डा जी के अगेंस्ट जो केस हैं वो एक कानून के तहत हैं और इसमें किसी भी तरह की कोई राजनीतिक मंशा नहीं है किसी की भी।
हम्म।
और एक ये तो बात सबको ही मालूम है कि उनके समय में किसानों से ज़मीन डरा धमका कर ली गई और फिर वो बिल्डर्स को बेच दी गई।
मैं इस बात पे एतराज करती हूँ नीलम जी, आप कैसे कह सकते हैं कि डरा धमका कर ली गई है?
जी।
ये जो जमीन एक्वायर हुई है ये इनेलो के टाइम पे एक्वायर हुई है।
एक एक मैं मैं इसका
जी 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 मैं एक मिनट एक मिनट एक, एक
आप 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 इस चीज में गौर कीजिए, जो बावल के अंदर जमीन है वो आपकी सरकार के द्वारा इतने एकड़ छत्तीस सौ कुछ एकड़ जमीन है वो पोजेशन के बाद वापस कर दी गई है।
जी।
उस, उस घोटाले के बारे में आप क्या कहेंगे? जहां पर आपके अमित शाह के बेटे के ऊपर बात आती है उसके ऊपर आप जांच ना करा के आप बाबा हुड्डा को इसलिए घेरते हैं क्योंकि आपको पता चल चुका है कि आने वाले समय में आपका वर्चस्व खत्म हो चुका है हरियाणा के अंदर और उनकी लोकप्रियता बढ़ती जा रही है।
जी। जी। जी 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 जी।
इसको लेकर आप द्वेष की भावना से राजनीतिक
चले नीलम जी जवाब दीजिए,
जी।
राजनीतिक अपनी महत्व सिद्ध करने के लिए चीजें कर रहे हैं।
पूरा कीजिए जवाब।
जी, ये तो आ, सबको ही मालूम है अक्टूबर 2012 में जो इस, इस समय दिल्ली के सीएम है उस, उस समय वो एक्टिविस्ट होते थे, उन्होंने भी उस वक्त करीबन 31 प्रॉपर्टीज थी जो दिल्ली के आसपास की थी, वो उन पर एक्यूज भी किया था कि ये क्विड प्रो अरेंजमेंट चल रहा है। मैं एक चीज़ कहना चाहती हूँ कि जैसे ये तो एक कोर्ट का केस है, हम उस पर मैटर नहीं करते, लेकिन इन्होंने किसानों की ज़मीनों उनसे लेने का काम किया और नाम किसका लेते हैं? सर छोटू राम का। सर छोटू राम ने 1936 में एक एक्ट बना के करीबन आठ लाख साठ हजार एकड़ जो ज़मीन है वो साहूकारों से लेके जो किसान है करीबन तीस तीन लाख छत्तीस हजार के आसपास थे, उन किसानों को दी थी, साहूकारों से लेके किसानों को दी थी।
हम्म। नहीं, जो बात अभी रविंद्र जी ने कही, जो शिकायत थी जिसने करवाई है, रविंद्र जी आप रखिए बात को, छोटा कमेंट।
जबकि नहीं जी जी
एक मिनट, इसमें दो कंप्लेनेंट है, एक मिस्टर नरेश कुमार है, एक मिस्टर ओम प्रकाश है। मैं आपको क्लियर कर दूं, ओम प्रकाश ने तो जमीन अपनी बेची ही नहीं, जो कि एफ I R में फर्जी तरीके से लिखवाया, नंबर एक। मिस्टर नरेश ने बेची है जमीन। नरेश ने अपना जो उसका सेल डीड होता है उसको इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं कोर्ट की भाषा में, उस इंस्ट्रूमेंट में लिखा है कि इसके ऊपर सेक्शन चार और छः की कोई भी प्रक्रिया जारी नहीं है, उसके खिलाफ प्रोसिक्यूशन होना चाहिए।
चार छः नौ
हम्म।
उसका ये लिखना ये बताता है कि उसकी अपनी मर्जी थी, अदरवाइज कोई भी कोर्ट में डॉक्यूमेंट फ्रेम नहीं कर सकता कि ये ये वो फर्जी डॉक्यूमेंट उसने खुद तैयार किया है।
जी। हम्म।
यदि कोई प्रोसिक्यूशन होना चाहिए तो उसकी वो जो जिसने रजिस्टर्ड डीड।
रविंद्र ढुल जी, एक कानूनी पक्ष है, बीजेपी कुछ कहती है, Congress कुछ कहती है, इस मामले को लेकर इनेलो का क्या स्टैंड है?
इनेलो का स्टैंड बिल्कुल स्पष्ट जो है अगस्त 2014 में आ गया था, जब हमने गवर्नर साहब को चार्जशीट दी थी।
जी।
उसमें ऐसे एक नहीं सैकड़ों मामलों का जिक्र किया था। इसमें से कौन से पिक एंड चूज के तहत कौन से मामले में भारतीय जनता पार्टी अपनी मनमर्जी से जांच कराती है, कौन से में नहीं कराती है, ये एक इनकी अलग अपनी समस्या है।
हम्म।
अगर किसी मामले को जानबूझ करके जिस तरह ये यदि रविंद्र कुमार जी की बातों को मैं सही मान लूँ तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की मंशा रही है कि इस मामले को कमज़ोर किया जाए ताकि कहीं ना कहीं हुड्डा साहब को बाद में जो है कानूनी क्लचेस से बाहर निकाल दिया जाए।
हाँ। जी।
तो इस तरह की मंशा भी हो सकती है, इनकी आप, आपसी आंतरिक सेटिंग भी हो सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है।
हम्म।
लेकिन महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि हमारी जो चार्जशीट के अंदर 200-250 पेज हमने दिए थे अगस्त 2014 के अंदर, उसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी ने काम क्या किया है ये तो बिल्कुल स्पष्ट है कि किसी भी प्रकार का काम नहीं हुआ है।
हम्म। जी। हाँ।
नहीं तो यहाँ पर आपके जो इंडस्ट्रियल प्लॉट वाला मामला है, एएजी वाले मामले हैं, और भी बहुत सारे मामले हैं।
हम्म।
कोई एक मामला थोड़ी ना है कि जिसके अंदर इनके खिलाफ जांच चल रही है।
ठीक है। हम्म। रंजिता जी, आप कमेंट कर दीजिए कि बीजेपी हालाँकि बचाने की कोशिश कर रही है, रविंद्र जी का पक्ष भी आपने सुना, दोनों पर कमेंट बहुत छोटा।
देखिए, आपके सामने रविंदर एक्टिविस्ट जो बैठे हैं, इन्होंने क्लियरली आपको इस चीज़ के बारे में क्लियर कर दिया है कि जो फर्जी दो कंप्लेनेंट इस कंप्लेंट के अंदर बनाए गए हैं और बैक डेट से जाकर उसकी एंट्रियां कराकर हुड्डा साहब के ऊपर झूठा केस लगाने की कोशिश की गई है, वो दोनों कंप्लेनेंट के खिलाफ एफआईआर होनी चाहिए।
हम्म।
अगर एक्चुअल में अगर हम वो देखते हैं, इसमें साफ मंशा नजर आती है कि सरकारी तंत्र का दुरुपयोग जो है वो भाजपा कर रही है और सीबीआई का मिसयूज कर रही है।
हम्म। हम्म। ढुल साहब को भी आपने सुना कि बहुत सारे मामले हैं, अगर जांच नहीं होती तो बीजेपी और Congress की, बीजेपी और Congress की सेटिंग हो सकती है किसी तरह के।
अगर नहीं, मैं ये तो कह रही हूँ मामले आप इसके अलावा मुझे एक बात बताइए, आज से पहले कौन से इन्होंने इल्जाम नहीं लगाए? या सिर्फ हरियाणा गवर्नमेंट नहीं है, अगर हम हिमाचल की बात करते हैं तो वहां पे वीरभद्र जी के पीछे पड़े हुए हैं, कभी ईडी के छापे कर रहे हैं, कभी मनी लॉन्ड्रिंग में उनका नाम घसीट रहे हैं,
हम्म।
अब एक,
कभी
ठीक है
एक एग्जाम्पल दूंगा ज्योति,
उनकी बेटी की शादी होती है तो अभी ये बीच में करते
ढुल साहब बोलेगा।
ज्योति एक एग्जाम्पल।
हैं, कभी ये अगस्त लैंड घोटाला बताते हैं, कभी ये आदर्श घोटाला बताते हैं, कभी ये टू जी घोटाला बताते हैं। आज तक ये तो बता दीजिए कौन सा घोटाला सिद्ध हुआ है। सिर्फ और सिर्फ सरकार को बदनाम कर कर वोट लेने की कोशिश होती है।
हम्म। ढुल साहब बोले।
तीन चार साल तक ये चुप बैठे रहते हैं और जब लगता है कि अब चुनावी मोड़ आने
हाँ ज्योति
ठीक है ढुल साहब
वाला है उस समय भी ये चार्जशीटें दाखिल करनी शुरू कर देते हैं।
जी देखो, एक बड़ा बड़ा सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ।
बहुत छोटा कमेंट, फिर ब्रेक में जाएंगे।
सन सिटी रोहतक का मामला, यहाँ पर हमारी हाई कोर्ट की डिवीजन बेंच ने टिप्पणी की कि जांच होनी चाहिए, सुप्रीम कोर्ट की जस्टिस दवे ने टिप्पणी की कि जांच होनी चाहिए।
हम्म।
सन सिटी किसका है? सुभाष चंद्रा, भारतीय जनता पार्टी के एमपी।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी के एमपी को, सुभाष चंद्रा को जमीन दी Congress ने, भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने।
बिल्कुल।
हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट तक कह रही है कि जांच होनी चाहिए, जांच कहाँ है? कहीं भी नहीं हवा में।
हाँ।
मैं तभी कह रहा हूँ कहीं ना कहीं अपनी मन मर्जी का गेम खेल रहे हैं और जनता को मूर्ख बनाने की सिवाय इनके पास में कोई और काम नहीं है।
हम्म। ठीक है, क्या जनता को मूर्ख बनाया जा रहा है? हरियाणा के पूर्व सीएम हुड्डा की मुश्किलों की जिस तरह से मानेसर मामले में सीबीआई ने चार्जशीट दायर की, उसको लेकर इनेलो की प्रवक्ता को हालांकि आपने सुना कि बीजेपी और Congress दोनों मिले हुए हैं। बीजेपी की कोशिशें हैं कि बीजेपी और Congress दोनों मिले हैं, बीजेपी की कोशिशें ये हैं कि हुड्डा को बचाया जाए। इसको लेकर इनेलो नेता अभय चौटाला क्या कहते हैं वो भी सुन।
इनकी आंख तो खुली। ये जो कांड मामला था, अगर मैं इस बात का प्रेशर सरकार पे नहीं बनाता तो ये इसके अंदर भी कोई इंक्वायरी नहीं कराते। ये चिट्ठी मैंने लिखी थी चीफ मिनिस्टर को और प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी चंडीगढ़ में, तब जा कर के इन्होंने हमारे प्रेशर में आके हर इसकी इंक्वायरी आगे दी थी। इसके लिए फिर कमीशन बनाने का काम किया था। अब वो 400 एकड़ लैंड का जो स्कैम है वो सामने आया। ये 400 एकड़ का एक स्कैम थोड़ा ही है। अगर ये हुड्डा को सही मायने में Congress के राज में जो लूट मची थी, जो Congress ने इस प्रदेश में से लूटने का काम किया, इसके लिए एक हुड्डा दोषी नहीं है। इसकी कैबिनेट का उस वक्त का कोई एक मंत्री भी ऐसा नहीं है जो इससे बच सके। अगर बिजली का स्कैम निकाला जाए पिछला, बिजली की खरीद, जो तारें खरीदी गई थी, पोल खरीदे गए थे, मीटर खरीदे गए थे, जो सब कुछ इन्होंने बदला था उस वक्त में, अगर उसकी इंक्वायरी कराई जाए तो ये सुरजेवाला भी जेल की सलाखों के पीछे जाए, ये भी नहीं बच सकता किसी कीमत के ऊपर।
कितना तड़प रहे
तो हुड्डा ही नहीं सुरजेवाला भी जेल चले जाएँगे अगर जाँच सही ढंग से करवाई जाएगी। चर्चा में आगे बढ़ेंगे, कुछ खास मेहमान लगातार हमारे साथ बने हैं। रंजीता जी, सुना आपने जिस तरह से करप्शन के आरोप आप लोगों के लिए मुश्किलें रही, अब जाँच भी जिस तरह से हो रही है Congress के लिए मुश्किल।
मैं यही तो बता रही हूँ कि Congress के लिए मुश्किल नहीं है, बल्कि सरकार के लिए मुश्किलें खड़ी होंगी। जो झूठे लोग खड़े किए गए हैं उनके लिए मुश्किलें खड़ी होंगी। जब ये फैसला सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है, उसके बाद सीबीआई अगर गलत चार्जशीट फाइल करती है तो इसमें सीबीआई एक्यूज्ड होगी। आप ये देखिए कि अभी चौटाला साहब कह रहे थे कि हमने तो हम, हमारे दबाव के बाद ये किया गया, तो कहीं ना कहीं ये बू आती है, राजनीतिक बू आती है कि हमारे वाले अंदर है और दूसरों को भाई बंधु बना के कैसे अंदर भेजा जाए, उसकी प्लानिंग की जाए। तो कहीं ना कहीं राजनीतिक द्वेष है जो बाबा देखने को मिलता है कि अगर हुड्डा साहब की छवि साफ है और साढ़े तीन साल हो गए, कोई भी घोटाला, कोई भी भ्रष्टाचार का आरोप जो उनके ऊपर लगाए, आरोप है वही आरोप, मैं ये कह रही हूँ नहीं, कभी भी खराब नहीं होती।
नहीं, आरोप तो बहुत सारे लगे हैं, अगर आरोपों से ही छवि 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 खराब होने के मापदंड आपके आरोप ही हैं तो आरोप बहुत सारे हैं, आरोप बहुत सारे हैं अगर छवि जी ठीक है,
विपक्ष का काम आरोप का, विपक्ष का काम होता है आरोप लगाना, पर आरोप कोई भी आज तक सिद्ध नहीं हुआ। आप इस बात देखिए,
हम्म जाँच जारी है, जाँच जारी है,
जाँच ही नहीं हुई है।
जांचें तो इनकी सारी जिंदगी जारी रहेंगी, जांचों के अलावा भाजपा कर क्या सकती है?
हाँ जी। ढुल साहब, ये दबाव अगर बनाया जाता है तो इनेलो का क्या पक्ष है इसमें?
ये बताइए, जब ये लैंड एक्वायर हुई थी,
अगर कि जाँच करवाई जाए, हुड्डा साहब भी सलाखों के पीछे जाए, सुरजेवाला भी सलाखों के पीछे होते अगर जाँच सही से होते।
मैं तो कह रहा हूँ, मैं तो निश्चित निश्चित रूप से ज्योति, यदि जाँच इसको निष्पक्ष रूप से कराया जाए तो कोई दिक्कत ही नहीं है कि इसके इसके अंदर किसी भी प्रकार से बचा जाए।
जी।
ये जैसे आप ये, ये पंचकुला वाला देख लीजिए, इंडस्ट्रियल प्लॉट वाला घोटाला, इंडस्ट्रियल प्लॉट वाले घोटाले के अंदर भारतीय जनता पार्टी के सरकार में विजिलेंस की फाइलें सारी की सारी जो इसकी अलॉटमेंट की फाइलें गायब हो जाती हैं।
हम्म हम्म
उसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी क्या कहेगी इसके बारे में, भारतीय जनता पार्टी को कुछ नहीं। इनकी सरकार में Congress के घोटाले की फाइलें दफ्तर से गायब हो जाती हैं तो उसके बारे में भारतीय जनता पार्टी क्या कहेगी? ये फिक्स गेम है।
हम्म
अभय सिंह जी ने बिल्कुल सही कहा, माननीय नेता प्रतिपक्ष ने, कि दबाव बनाए। हमारा दबाव मैं आपको बताता हूं किस तरीके का फ्रॉड किया। अगस्त 2014 में हमने चार्जशीट दी थी, इनकी सरकार गई है 15 अक्टूबर 2014 को, आप डेट नोट कीजिए, 14 अक्टूबर 2014 को जो हमारी चार्जशीट है उसके ऊपर इंक्वायरी जो है Congress सरकार ड्रॉप करके उसके बाद में गई थी।
हम्म जी हम्म
तो ये अपनी मनमर्जी से इनके खिलाफ की जांच को ड्रॉप करके चले गए। और भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया, ढाके तीन पाँच, तीन साल से चार साल से लेकर के घूम रहे।
हम्म नीलम जी।
जी, पहली बात तो ये है कि जो पिछली सरकार थी उसमें भ्रष्टाचार ही शिष्टाचार होता था, सब लोग उसको जानते हैं।
हम्म
हमारी सरकार एक ईमानदार सरकार है और पूरी ट्रांसपेरेंसी के साथ।
ये बार बार लाइन पढ़ने से नीलम Chaudhary जी ये चीजें सिद्ध नहीं होती।
Please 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 let me, I have not interrupted you when you were speaking, please let,
बार बार आप अगर अपनी सरकार को ईमानदार सरकार और विपक्ष को आप भ्रष्टाचारी सरकार कहेंगे तो यहाँ कोई सुनने के लिए नहीं बैठा हुआ। तथ्यों पे बात कीजिए, हम तथ्य बता रहे हैं कि आपकी सरकार प्रेजेंट में क्या घोटाले कर रही है और आने वाले समय में आप फंसेंगे। आप तथ्यों पे बात कीजिए कि ये घोटाला, ये भ्रष्टाचार का आरोप सिद्ध हो गया, फिर मैं आपको कहने दूंगी कि आप बोलिए कि भ्रष्टाचारी सरकार है।
so just continue that.
नहीं नीलम जी बात रखिए आप, पूरी कीजिए बात।
Ji. सो This should not happen that you are being interrupted again and again. Ji Jyoti ji जी जो मैं कह रही थी कि हमारी सरकार एक ईमानदारी की सरकार देती है और हर हर किसी से हम वो एक्सपेक्ट भी करते हैं। और जो भी ये काम है ये कोर्ट के तहत, कानून के तहत है। हुड्डा जी खुद ही कहते थे, मैंने पहले भी कहा कि कानून अपना काम करेगा और कानून अपना काम कर रहा है। हमारी ना तो इनेलो के साथ कोई दोस्ती है और ना ही Congress के साथ कोई दोस्ती है, किसी के साथ ना दोस्ती ना दुश्मनी। हम तो खुद एक इलेक्शन के मोड में आए हुए हैं और 15 फरवरी से हमारी जो बाइक रैली है वो इस इलेक्शन मोड को और सामने लेके आएगी, जिसमें
क्या इलेक्शन मोड में इस मुद्दे को फिर से भुनाया जाएगा कि Congress ने करप्शन किया, हम जांच करवा रहे हैं?
नहीं नहीं, हमारे अपने किए हुए जो योजनाएं हैं हम उसका प्रचार प्रसार करेंगे, उसकी सहायता से जो हमने
ठीक है, एक बार फिर से Congress के भीतर की जो राजनीति है उस पर आएंगे। जादून साहब, जिस तरह से दीपेंद्र हुड्डा पंचकुला आते हैं, चंद्रमोहन से वो मुलाकात करते हैं, क्या बदलते समीकरणों की बानगी मान लिया जाए उन तस्वीरों को जो सामने आई थी?
जी।
हाँ देखिए, हुडा ग्रुप अपने तरीके से अपना काम चला, अपना अभियान छेड़े हुए आगे, वो रथ यात्रा चला रहे हैं, वो, वो युवाओं के सम्मेलन कर रहे हैं, युवा आक्रोश सम्मेलन करने जा रहे हैं, तो वो अपनी गति से अपनी स्पीड से अपना काम कर रहे हैं।
हम्म।
और ये तो साफी है, साफी है, जाहिर है कि लंबे समय से दिखाई दे रहा है कि तंवर अपने अपने रूट पर चल रहे हैं, वो अपने रूट पर चल रहे हैं, दोनों की स्थितियां अलग अलग हैं और लोगों का आकलन भी है कि भाई ठीक है, तंवर को पीछे छोड़ते जा रहे हैं वो, तो ऐसी स्थिति है, बड़ा कंपटीशन का दौर चल रहा है, तो वो सब अपने अपने तरीके से अपना जो है अपनी ताकत बढ़ाने में जुटे हुए हैं और चुनाव करीब आ रहे हैं।
जी। हाँ। जी। हम्म। जी।
तो
रंजिता जी, ये जो मुलाकात जिस तरह से हुई, इससे पहले बिश्नोई के साथ भी मुलाकात दीपेंद्र हुड्डा ने की, चंद्रमोहन से भी, भी वो मिले, क्या हुड्डा कुछ अलग सोचकर चल रहे हैं?
मुझे एक बात का जवाब दीजिए, क्या चंद्रमोहन या कुलदीप बिश्नोई कांग्रेसी नहीं है?
हम्म।
उनके घर जाना अलग मायने क्यों माने जाते हैं? आज तक वो वो
वो वो कांग्रेसी हैं जो ये कहकर पार्टी से अलग हुए थे कि जब तक हुड्डा Congress में रहेंगे वो Congress में नहीं रहेंगे।
तो अगर वो हुड्डा के
वो वो कांग्रेसी हैं ये कहकर हजका से वापस शामिल हुए Congress में कि हुड्डा की ओर से कहा गया कि बिश्नोई अगर शामिल होंगे तो कार्यक्रम में हुड्डा नहीं पहुंचेंगे, हुड्डा नहीं पहुंचे थे उस वक्त कार्यक्रम में। तो ऐसी क्या दिक्कत, ऐसी क्या परेशानी आ जाती है कि ये मुलाकातों का सिलसिला अब ही शुरू होता है?
ज्योति जी जब वो पार्टी से अलग हुए थे तो आपस में कोई मनमुटाव थे, जब वो वापस Congress में आ गए हमने उनका स्वागत किया, मनमुटाव खत्म हो गए, तो मुलाकात का सिलसिला।
हम्म। नहीं, हुड्डा साहब की ओर से कब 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 स्वागत किया गया था? क्या हुड्डा साहब उस कार्यक्रम में पहुंचे थे जब बिश्नोई शामिल हुए थे? नहीं पहुंचे थे उस वक्त, आपको याद दिला दें।
तो ज्योति जी अगर बाद में बैठकर सभी जो गलत फहमियां दूर हो गई और इकट्ठे हो गए तो क्या तकलीफ है?
हम्म।
हमारी तो बाजुएं मजबूत हो रही हैं पांचों।
नहीं, हमें हमें कहाँ तकलीफ है मैडम, हमें तकलीफ नहीं है। अगर किसी तरह का परिवर्तन होता है, क्या परिवर्तन के मूड में हुड्डा साहब हैं? रविंद्र ढुलचे।
देखिए प्रवर्त, मैं तो ये क्या
देखिए ज्योति, बिल्कुल सीधी बात है, दोनों नेताओं की कमजोरी दिखाता है कहीं ना कहीं ये इनका आपस में सभी हरियाणा को ऐसा नहीं है कि नहीं पता है कि कितने दुर्विरोधी हैं।
सब अलग हैं तो तकलीफ, जो इकट्ठे हो रहे हैं तो तकलीफ।
भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी की राजनीति भी भजनलाल जी के खिलाफ थी, भजनलाल जी के सुपुत्र की राजनीति हुड्डा के खिलाफ थी, दोनों एक दूसरे की खिलाफत करते करते दोनों एक जगह पे एक मंच के ऊपर खड़े हुए।
हम्म। बिल्कुल।
इसका कारण जो है दोनों की कमजोरी है आपस में।
हाँ।
मैं कह तो रहा हूँ लड़ाई तो चौधरी की चल रही है, अभी आगे पीछे करके सेटिंग सेटिंग करके देख रहे हैं कि किसके साथ में सेटिंग करके हम आगे बढ़ेंगे।
रविंदर जी एक और एक ग्यारह होते हैं। रविंदर जी एक और एक ग्यारह होते हैं।
क्या ये अशोक तंवर के खिलाफ ग्यारह होने की कोशिश है?
मैम
बिल्कुल निश्चित रूप से दिख ही रहा है,
हम्म।
मैम
इसमें कोई इसको कहने की ज़रूरत नहीं है, सारा हरियाणा जानता है इसके बारे में।
रंजीता जी।
देखिए ज्योति जी, एक और एक ग्यारह है और अशोक तंवर साहब एक सौ ग्यारह है।
नहीं, आप जनता के हितों के लिए ग्यारह हुई है ना कभी। कभी एक मंच पे नज़र आइए ना जनता के मुद्दों को लेकर।
आने वाले समय में, आने वाले समय में ज्योति जी आप सबको एक मंच पे देखेंगे।
रथ यात्रा ही निकालनी है, साइकिल यात्रा ही निकालनी है, पंचायतें और सभा ही करनी है, तो सरकार के खिलाफ जनता के मुद्दों को लेकर कीजिए कभी।
जनता के मुद्दों को लेकर तो कर रहे हैं। अभी जो आक्रोश आंदोलन युवाओं का किया था, आप देखिए कि नौजवान अगर सीएम साहब से सवाल पूछते हैं कि आप हमें नौकरियाँ कब देंगे, उनके खिलाफ ये पार्टी एफआईआर दर्ज करती है, उसी के खिलाफ हमने आक्रोश आंदोलन किया था।
हम्म। जी।
आज गीता कल किसी की भी स्टेटमेंट आई है,
अभी पहेवा के अंदर, पहेवा के अंदर महिलाओं को जो खिलाफ बलात्कार की घटनाएँ बढ़ रही हैं,
नहीं, क्या ये जनता के
आज भी स्टेटमेंट आई है
उसको लेकर हमने
ये जनता के
ज्योति।
इस
हित में है क्या? ढुल साहब आप भी बोलिएगा, क्या जनता के हित में है? तंवर ये कहते हैं कि रथ से आगे साइकिल चलेगी, रथ सड़कों पर ही चलेगा, साइकिल गलियों में भी चली जाएगी। क्या ये जनता के हित के लिए है? साइकिल से लड़ाई लड़ेंगे या रथ पर सवार होंगे जनता के हितों के लिए? रंजीता जी।
देखिए, मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, अशोक तंवर जी का अपना नेतृत्व है, हुड्डा साहब का अपना नेतृत्व है, सबका मंथन मंशा एक ही है कि Congress पार्टी को हरियाणा के अंदर मजबूत करना है, चाहे वो साइकिल चलाकर किया जाए, चाहे वो रथ चलाकर किया जाए, चाहे वो बस चलाकर किया जाए।
हम्म। हम्म। जी नीलम जी, तंवर साहब का अलग नेतृत्व है, हुड्डा साहब की अलग लीडरशिप है, Congress का नेतृत्व कहाँ है? Congress का नेतृत्व कहाँ है, सवाल ये भी।
जी, यही तो जनता देख रही है, जो एक ग्रुप में दो लोग भी एक ही दिशा में काम नहीं कर सकते वो जनता के लिए क्या करेंगे।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें सबके सामने आ रही हैं और ये सारी की सारी ये खुद ही अपनी कमजोरियां सबके सामने ला रहे हैं। तो ये जो चीज़ें हैं, पिक्चर अपनी खुद ही साफ हो जाती है कि हम लोग कहाँ स्टैंड करते हैं। जो अपने आप अपना घर नहीं बचा सकते, अपने घर नहीं संवार सकते, वो जनता के लिए क्या करेंगे।
हम्म।
सो, यहाँ एक मजबूत नेतृत्व की हमेशा ज़रूरत होती है और वो इन, इनकी कमजोरियाँ वो शुरू से ही हर एक स्टेट एंड नेशनल लेवल दोनों पे सबको नज़र आ रही हैं।
जी। ठीक है, रविंद्र जी को एक बार फिर से चर्चा में जोड़े। रविंद्र जी, जो मानेसर का मामला है उसमें आगे किस तरह की संभावना है?
देखिए ज्योति जी, अभी एसएलपी इसमें पेंडिंग है और एसएलपी भी कैसे पेंडिंग है, मिस्टर ओम प्रकाश जो कंप्लेनेंट है, जब माननीय हाई कोर्ट ने उसकी खारिज की,
मानेसर का
जी।
सीबीआई जांच की मांग उनकी खारिज की, तो वो सुप्रीम कोर्ट पहले नहीं गई, किसी और नाम से सुप्रीम कोर्ट जाया गया, मिस्टर रामेश्वर मलिक अलग से कोई है। ये क्यों नहीं गए? क्योंकि हाई कोर्ट ने इनके खिलाफ स्ट्रक्चर पास कर रखा था और इनकी चोरी पकड़ी गई थी ऑन रिकॉर्ड।
हम्म।
यदि बात सुप्रीम कोर्ट में ये बात पता चल जाती कि यही जाता तो सुप्रीम कोर्ट इनके खिलाफ प्रोसिक्यूशन लॉन्च कर देता।
हम्म।
और हरियाणा सरकार का भी कमाल देखिए, सुप्रीम कोर्ट में केस पेंडिंग है, सुप्रीम कोर्ट में ये एलिगेशन को और मजबूत करने के लिए वहाँ कहते हैं कि ड्यूरिंग एक्विजिशन प्रोसीडिंग सीएलयू और लाइसेंस इशू की गई, लेकिन फैक्ट ये है रिकॉर्ड पे कि ड्यूरिंग एक्विजिशन प्रोसीडिंग एक सीएलयू और एक भी लाइसेंस इशू नहीं किया गया।
हाँ। हाँ। जी।
तब मैंने सुप्रीम कोर्ट में ही कहा कि एक एक मिनट, हाँ बिल्कुल साजिश है,
क्या ये साजिश, क्या ये साजिश मानी जाए किसी तरह की अधिकारियों को फंसाने की, हुड्डा साहब को
पूरा पूरा
बिल्कुल मैं आप पूरा पूरा सुन लीजिए।
फंसाने की?
सुप्रीम कोर्ट में मैंने इसमें एक इंटरवेंशन एप्लीकेशन फाइल की कि ये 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 जो एलिगेशन है कि सीएलयू और लाइसेंस इशू किए हैं, रिकॉर्ड आरटीआई का ये बताता है कि कोई ऐसा लाइसेंस और सीएलयू ग्रांट नहीं किया गया है।
हम्म।
तब हाई हरियाणा सरकार ने उसके बाद जजमेंट रिजर्व होने के बाद सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट फ़ाइल किया और ये एडमिट किया कि हमारे से ये फॉल्स स्टेटमेंट हुई है।
जी। हाँ।
आप मुझे बताइए कि सुप्रीम कोर्ट में गलत एफिडेविट फ़ाइल किया इन्होंने और ये साजिश, इसको क्या साजिश का नाम नहीं दोगे आप उसके बाद?
नीलम जी, इस बात को क्लियर कीजिए आप, जिस तरह के आरोप अभी लगे कि साजिश नहीं तो क्या कहा जाए इसे फिर इस तरह से पूरी प्रक्रिया को?
जी देखिए, ये 12 अप्रैल 2017 को ऑर्डर रिजर्व किया गया था सुप्रीम कोर्ट में और उन्होंने उस समय सीबीआई को कहा था कि रिपोर्ट चार महीने में सौंप दी जाए और स्टेट गवर्नमेंट को भी कहा था ढींगरा रिपोर्ट को सबमिट कर दिया जाए, जो कि समय पर सबमिट कर
हम्म।
I object.
दी गई थी।
Supreme court ने कभी नहीं कहा कि चार महीने में रिपोर्ट दी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चार महीने में इंक्वायरी कंक्लूड की जाए, जो कि सीबीआई नहीं कर पा कर पाई।
हम्म।
आज आज उन्होंने चार्जशीट फ़ाइल की है, जब वो बिल्कुल उनके पास एक एक ये कोज था, क्योंकि आपको याद हो सर्च वारंट लिया था सीबीआई ने, यदि चार्जशीट ना फ़ाइल करते हो फर्जी तरीके से तो वो प्रोसिक्यूट होते, क्योंकि
हाँ। हम्म। जी। नीलम जी बोलिए आप इसी बात को लेकर रविंद्र जी ने जो कहा अभी।
जी। जी, वही मैं कह रही हूँ कि ढींगरा रिपोर्ट सौंपने के लिए कहा गया था तो स्टेट गवर्नमेंट ने उसको इमीडिएटली दस दिन के अंदर सौंप भी दिया था। और अभी सीबीआई अपना काम कर रही है, चार्जशीट फ़ाइल हो गई है और ये पूरा इस जो केस है अपने आप ही सबके सामने आ जाएगा।
हाँ।
कोर्ट के मैटर को इस तरह से डिस्कस नहीं किया जा सकता।
हम्म हम्म।
तो अभी तो चालान आज पेश हुआ है तो उसकी कॉपी तो अभी किसी को भी नहीं मिली होगी, तो इस तरह से किसी भी तरह की बात कहना मेरे लिए उचित नहीं है।
हम्म। हम्म। जी।
नीलम जी फैक्ट्स पे आप जवाब दीजिए ना कि क्या आपने फर्जी लोगों को खड़ा किया? क्या ओम प्रकाश आपके द्वारा नहीं खड़ा किया गया? क्या नरेश कुमार आपके द्वारा नहीं खड़ा किया गया? क्या आपने बैक
जी वो
देखिए तथ्यात्मक तथ्यात्मक जितना है वो है
डेट पे वहाँ के डीएसपी गुड़गांव
जी जी।
उतना, तथ्यात्मक जितना है अभी रविंद्र कुमार जी ने कहा, आरटीआई एक्टिविस्ट वो है, उन पॉइंट्स को लेकर क्या हम चर्चा नहीं कर सकते?
तो बिल्कुल पॉइंट पे चर्चा हो सकती है। सुप्रीम
ढींगरा कमीशन भी फ्रॉड है।
हम्म।
ढींगरा कमीशन की बात भी मैंने उठाई थी।
ज्योति, ढींगरा कमीशन फ्रॉड है।
ये
हमारी पार्टी के तो एक मिनट रविंद्र जी, हमारी पार्टी के द्वारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा गया था कि ढींगरा कमीशन को जानबूझ करके गैर कानूनी तरीके से बनाया गया ताकि भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी को बचाया जा सके।
हाँ। हम्म।
आपको याद होगा ज्योति, हमारी पार्टी ने स्टेटमेंट दी थी।
बिल्कुल।
और आप देखिए ढींगरा कमीशन की रिपोर्ट का और जो है इनका इंतजार किया गया कब भूपेंद्र सिंह हुड्डा हाईकोर्ट में जाएं, जाकर के उसको स्टे करा दें।
हम्म।
उससे पहले इन्होंने वो कमेटी की रिपोर्ट तक भी रिलीज नहीं करी।
ज्योति जी आपको मैं बता दूं, ढींगरा
तो बड़ा टोटल फ्रॉड चल रहा है।
हम्म। नीलम जी।
ढींगरा कमीशन में भी सबसे पहले मैंने ये कहा था कि इसमें कैबिनेट की अप्रूवल नहीं है।
हम्म।
उसके बाद सारी पार्टी ने ये बात मुद्दा उठाया था और हाई कोर्ट में आज तक स्टे पड़ा हुआ है और वो उस के ऊपर कुछ नहीं हो सकता, उसका कुछ नहीं हो सकता है।
हाँ। हम्म।
नीलम नीलम जी से इस पे जवाब लीजिए कि क्या फर्जी लोग नहीं खड़े किए?
जवाब लेंगे इस पे नीलम जी, आप बोलिए इस बात पर, जिस तरह के आरोप फिलहाल लग रहे हैं कि ढींगरा कमीशन का गठन किया गया, इनेलो ने पहले भी कहा था जब जिस तरह से रिपोर्ट पेश की गई थी कि गठन इस तरह से करते हैं आप लोग कि उसमें कुछ ना कुछ लूप होल्स छोड़ दिए जाते हैं कि मंशा पर, सरकार पर सवाल खड़े होते हैं।
नहीं
अब एक बार फिर से सवाल खड़े हुए।
जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि इस रिपोर्ट ने तो 250 लैंड्स के जो डील थी उनके ऊपर क्वेश्चन भी रेज किया था। ऐसा किसी को स्पेशली टारगेट नहीं किया गया था, काफ़ी एक डिटेल स्टडी की गई थी।
हम्म। हम्म।
और जहाँ तक हमारा सवाल है ना, हमें हुड्डा से कोई लेना देना नहीं है, जो है वो उनका पार्टी का अपना मैटर है, वो रिजोल्व करते हैं ना, हमारा बीजेपी के साथ है ना कोई इनेलो के।
ठीक है। हाँ। जी।
और
मेरे ख्याल से जो सवाल पूछे जा रहे हैं उसका जवाब नहीं मिल पा रहा ज्योति कि वो इस बात को।
चलिए आपसे आपसे सवाल पूछते हैं, जवाब नहीं मिला इसमें कोई दो राय नहीं, जवाब नहीं मिल पा रहे हमें इस सवाल को लेकर कि बीजेपी का क्या स्टैंड है, इसको लेकर बीजेपी पर जिस तरह के सवाल उठ रहे हैं, क्या हुड्डा साहब को बचाने की कोशिश है?
जी कोई कोशिश नहीं है, ये कानूनी मसला है और सीबीआई उसी हिसाब से काम कर रही है।
जी ठीक है। रंजिता जी, जिस तरह से हुड्डा साहब ने कहा कि अब मंथन का, मंत्रणा का दौर नहीं है, संघर्ष की लड़ाई है, जब तंवर साहब मंथन करते हैं, मंत्रणा करते हैं, चिंतन करते हैं, तो हुड्डा साहब को परेशानी क्यों?
जी।
देखिए, मैं ज्योति बार बार इस बात को क्लियर कर चुकी हूँ कि आपस में ऐसा कुछ भी नहीं है।
हम्म।
तंवर साहब अपने लेवल पर पार्टी को मजबूत कर रहे हैं, हुड्डा साहब अपने लेवल पर पार्टी को मजबूत कर रहे हैं। अलग अलग जगह मंथन शिविर भी हो रहे हैं, मीटिंग्स भी हो रही हैं, धरने भी हो रहे हैं, रोष प्रदर्शन भी हो रहे हैं।
हम्म।
सब अपने अपने तरीके से इस पार्टी, जो भारतीय झूठी पार्टी है, उसके खिलाफ लगे हुए हैं झंडा बुलंद करने के लिए, क्योंकि आज की डेट
हाँ। नहीं, आप लोग आपस की लड़ाई कब खत्म करेंगे? क्योंकि सवाल इसीलिए भी क्योंकि जनता के मुद्दे उठाइए ना, सरकार को घेरिए ना, सरकार के खिलाफ लड़िए अगर लड़ना है आपको। आपस की लड़ाई प्रदेशाध्यक्ष बुलाते हैं, कोई बैठक में नहीं पहुंचता, Congress विधायक दल की नेता बुलाती है, विधायकों की बैठक विधायक नहीं पहुंचते, उसके बाद हुड्डा साहब कहते हैं कि मंथन का तो समय ही नहीं है, संघर्ष करेंगे, सड़कों पर रथ यात्रा निकालेंगे, इसको लेकर जवाब दीजिए सीधा।
ज्योति जी सीधा जवाब दे रही हूँ, आप कह रहे हैं कि सब लोग इकट्ठे नहीं हैं।
हम्म।
अभी पीछे जब बलात्कार के मामले आए थे तो हमारी राष्ट्रीय महिला Congress की अध्यक्षा सुश्री सुष्मिता देव यहाँ पर आई थी।
हम्म।
आपको जानकर जानकारी देना चाहती हूँ, हुड्डा साहब,
हुड्डा साहब अलग गए थे, याद हो गया गवर्नर साहब।
बिल्कुल।
हुड्डा साहब, सुष्मिता देव, कुमारी शैलजा, किरण चौधरी,
वो वो अलग ज्ञापन सौंपने पहुँचते हैं, वो
दो अलग अलग
सब लोग
अलग से
ज्ञापन एक ही
एक,
सरकार को बर्खास्त करने की मांग करते
दिन,
सब लोग नहीं इसी मामले पे गए थे।
हैं। जी।
महिलाओं
मामले
लेकिन अलग
के,
मामले तो एक ही है मैडम,
अलग गए थे।
महिलाओं के इश्यूज,
मामले तो एक ही है। अभी भी आप जनता की लड़ाई लड़ने के दावे करते हैं, लेकिन कभी रथ पर सवार होने की बातें होती हैं, कभी साइकिल पर चलने की बातें होती हैं, एक साथ कब नजर आती है Congress?
महिलाओं तो सब लोग बीजेपी के खिलाफ तो चल रहे हैं, चाहे वो रथ पे चले, चाहे वो पैदल चले, चाहे वो साइकिल पे चले।
क्या ये जनता के लिए लड़ाई है? क्या ये पद के लिए कद की लड़ाई है? जी।
ज्योति जी सारे इसी मुद्दे को लेकर, बलात्कार के मुद्दों को लेकर कि पार्टी को अब अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति जो इस प्रदेश के अंदर है, इन सारे मामलों को लेकर सारे नेता इकट्ठे गए हैं। आप बताइए कौन उस दिन मंच में नहीं अवेलेबल था?
हम्म।
क्या किरण चौधरी नहीं थी?
हम्म।
क्या वहाँ उस दिन हुड्डा साहब नहीं थे? क्या उस दिन कुमारी शैलजा नहीं थी? क्या उस दिन हमारी महिला Congress की अध्यक्षा नहीं थी?
हम्म।
उस दिन तमाम जो हमारे एमएलए थे वो नहीं थे। पूरा डेलीगेशन, और आपको जानकारी होगी, गवर्नर साहब ने कहा
पूरा डेलीगेशन, दो डेलीगेशन,
पूरा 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 नहीं
कि पहली बार इतना बड़ा
दो अलग अलग
था। आपको
नहीं,
डेलीगेशन।
जानकारी है, आपको जानकारी है, आप भी उस दिन उपस्थित थी, आपको जानकारी है पूरी।
बिल्कुल बिल्कुल गलत। आपको मैं फोटोग्राफ दे दूंगी, मैं आपको फोटोग्राफ, ढुल साहब एक ही समय में सब लोग गए हैं और एक ही समय ले गया।
हाँ। क्या ये इस सवाल का जवाब हो गया कि मंथन का वक्त नहीं है, सड़कों पर आने का वक्त है? क्या इस सवाल का जवाब हो गया?
मैं
अगर प्रदेशाध्यक्ष साइकिल यात्रा निकालते हैं, मंथन करते हैं, तो उससे पार्टी के जो कद्दावर नेता हैं, सूबे के जो पूर्व मुखिया हैं, उनको परेशानी क्यों है? पब्लिक कैसे समझे इस बात को?
आप ज्योति जी, मैं आपको बता रही हूँ, चाहे कोई मंथन कर रहा है, चाहे वो साइकिल चला रहा है, चाहे वो पैदल चल रहा है, चाहे वो बस में जा रहा है, सारे एक ही दिशा में जा रहे हैं और वो भाजपा के खिलाफ जो जननीतियां हैं लोगों को बताने के लिए जा रहे हैं।
हम्म। जादौन साहब, जादौन साहब, दलित दलित पंचायत होती है, दलित पंचायत होती है, लेकिन पार्टी में जो दलितों के चेहरे माने जाते हैं वो नहीं पहुंचते हैं।
हमारा मंशा एक ही है कि इस पार्टी की जड़ों को उखाड़ना है।
देखिए, स्वाभाविक है कि ये वर्चस्व की जंग है, जिसको मुझे लगता है कि ये तो तभी खत्म होगी कि चुनाव में पार्टी जीतती है और हाई कमान किसको मुख्यमंत्री बनाता है और सेहरा बांधता है।
हम्म। हाँ।
और मुझे लग रहा है कि इस एंड तक ही ये लड़ाई चलती रहेगी।
एंड तक चलेगी।
हाँ, तब उससे पहले कहीं एंड होने वाली नहीं है।
हम्म।
तमाम विल पावर भी जो है और तमाम समझौते के प्रयास भी फेल हो सकते हैं।
जी ठीक है ठीक है, बिल्कुल ये पावर के लिए लड़ाई। बहुत शुक्रिया
ये पावर
एक और चीज़।
सभी का, बहुत शुक्रिया सभी का इस चर्चा में बने रहने के लिए।
की।
तो कब ये गुटबाजी थमेगी, कब ये फूट रुकेगी और जिस तरह की Congress की मुश्किलें हैं कभी कम हो पाएंगी या फिर 2019 के चुनाव आ जाएंगे, पार्टी हाईकमान चेहरा घोषित कर देगा, उसके बाद चीजें ठंडे पड़ जाएंगी। बहुत शुक्रिया सभी का इस चर्चा में बने रहने के लिए। तो आज बड़ी बात में बड़ी चर्चा हमने की Congress की सियासी मुश्किलों को लेकर। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।